और साली का इस परिवार में दिल लग जाता है और वो यहीं पे रह जाती हैं।
उस हिसाब से तो एक विकलांग व्यक्ति की शादी ही हो गई तो वही बड़ी बात है।
तो एक व्यक्ति की एक शादी नहीं होती है, लेकिन आप दो दो शादी किए हैं। तो आपकी शादी हुई है और दो दो शादियां हुई हैं।
जैसे पैदाइशी पैर खराब नहीं हुआ है, फिर व्यवस्था बनाए और इनसे शादी किए, तब से दोनों लोग परछाई बन के रहती हैं।
दोस्तों, इस समय है जनपद गाजीपुर में और जनपद गाजीपुर से रामविलास यादव जी हमारे साथ हैं, जो कि दिव्यांग हैं, सुर्खियों में बने हुए हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं इनके दोनों पैर काम नहीं करते हैं और साथ ही साथ दो दो शादियां कर लिए हैं। जो भी कारण है इनसे जानने का प्रयास करेंगे और ये एक यूट्यूबर भी बन गए हैं, तो हम जानने का प्रयास करेंगे रामविलास यादव जी से। तो स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
सबसे पहले मेरा आपके सभी दर्शकों का नमस्कार। जी सर।
आप ऐसी परिस्थिति में हैं, आप इस समय दिव्यांग हैं, आपके दोनों पैर सही तरीके से काम नहीं करते हैं। ये परिस्थिति आपके जीवन में कब प्रारंभ हुई? जन्म से है या फिर बीच में कभी?
देखिए, ये बचपन का जन्म का नहीं है, जैसे पैदाइशी पैर खराब नहीं हुआ है, ये चार पाँच साल होने के बाद बहुत तेज़ बुखार आया था, उसी में या तो डॉक्टर का मिस्टेक समझें या पहले पोलियो का शिकार होते थे लोगों समझें, जो भी रहा हो, लेकिन बुखार आने पे एक झोला छाप डॉक्टर था, सुई लगा दिया। सुई लगाने के एक घंटे के बाद इस पैर में दर्द होने लगा और फिर एक आध दो घंटे के बाद हम बेहोश हो गए। बेहोश हुए, दो तीन दिन के बाद हम होश में आए तो हमारा पैर पूरी तरह से ख़राब हो चुका था।
ये हादसा कब आप आपके साथ होता है, कितने समय पहले, कुछ स्मरण है आपको?
देखिए, ये चार पाँच साल के थे तो मान के चलिए कि छियासी हमारा जन्म है, तो इक्यानवे इक्यानवे के आसपास ये पैर हमारा ख़राब हुआ। पैर ख़राब हुआ तो हमें ये पूरा ख्याल आता है कि हम चल रहे थे सही सलामत, और फिर बुखार आया, बुखार में ज़िंदगी एक अलग मोड़ ली और फिर पैर ख़राब हो गया, तब से मान लीजिए इस तरह से हैं।
अच्छा, आप अपने माता पिता के कितनी संतान हैं आप लोग?
हम अपने माता पिता के कई लड़के हैं, तीन बहनें हैं जिनकी शादी हो गई, अपने घर हैं। जी, हम अकेले हैं।
तो आपकी शादी हुई है और दो दो शादियां हुई हैं, इस पे भी सवाल हो रहा है। तो एक व्यक्ति की एक शादी नहीं होती है, लेकिन आप दो दो शादी किए हैं।
जी, आपका ये सवाल बिल्कुल सही है कि एक एक आदमी का उसमें एक आदमी का एक शादी होती है, विकलांग व्यक्ति की तो शादी होना ही एक अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है। समझ रहे हैं, जिस तरह से समाज विकलांगता को एक तुच्छ नज़रिए से देखता है, उस हिसाब से तो एक विकलांग व्यक्ति की शादी ही हो गई तो वही बड़ी बात है। लेकिन हमारे साथ अब परमात्मा ने क्या कहानी लिख के मुझे भेजा है कि जन्म लिए तो सही थे, कौन सा कर्म का चूक था या गड़बड़ी थी <clears throat> या उस डॉक्टर की कमी थी, पैर खराब हो गया। फिर पढ़ाई लिखाई होने लगी तो माता पिता की बहुत बड़ी इच्छा थी, जैसे पैर खराब हो गया था हमारा ना जब, तो पिताजी ये हालत देख के डिप्रेशन में चले गए थे। डिप्रेशन में बहुत दिन तक रहे, पढ़ाई लिखाई हमारी उसी तरह से चली, माता जी अपना सहयोग करती रहे।
और पढ़ लिख लिए तो अब थोड़ा ये भी मेंटेन कर लिए, इनका दिमाग कुछ सही हुआ था। तो इनकी भी अब इच्छा हुई कि नहीं अगर शादी हो जाती तो बढ़िया रहता। तो पहली वाले मैडम के पिताजी मान लीजिए आए हमारे यहाँ और एक ही बार में देख सुन के गए, उनको क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा वो कह के गए कि भाई हम शादी करेंगे, आप व्यवस्था बनाइए। तो व्यवस्था बनी, अब आए दिन बाद रखे शादी हुई। शादी होने के बाद अब एक विकलांग आदमी की <clears throat> शादी हो जाती है तो उस घर में खुशी का कितना बड़ा माहौल रहा होगा। अब उसको भी मैं अपने शब्द में बयान नहीं कर पाऊँगा कि क्या लग रहा था कि कितना बड़ा हम मंजिल पा लिए हैं। लेकिन ये खुशी सिर्फ और सिर्फ तीन महीना रही। तीन महीना ये हमारे घर हमारी मैडम रही, इसके बाद अपने घर गई, उनके घर के लोग मिलाने के लिए ले गए माता पिता से। और दूसरे तीसरे दिन चाहे चौथा पाँचवें दिन रहा होगा, ये जा रही थी और गाय उठा के पीछे से फेंक दी। मतलब छुड़ छुड़ा के कुछ खेत में कुछ खा रही थी और वहीं उसको पकड़ने गई, बस उठा के पीछे से इनको फेंक दी। सींग धंस गई, प्राइवेट पार्ट फट के अलग हो गया, आँख साथ सब बाहर आ गई। तो ये सूचना मिली तो फिर हमारे पैर से ज़मीन नीचे से खिसक गई कि बाप रे अब किसी तरह से शादी हुई, बचपन बढ़िया से गुजरना था, जब हंसने खेलने की समय थी तो परमात्मा ये कर दिए। तो फिर हम जुड़े, जब सामाजिकता से जुड़े तो सामाजिकता में भी बढ़िया से जुड़ गए। फिर अब उनको क्या मंजूर हुआ कि नहीं अब सामाजिकता भी छीनना चाह रहे हैं, तो हम सोचे जो भी हो पहले उनको बचाना चाहिए, जो भी रहा हो। तो दवा दुआ हुआ, मान लीजिए अब सही हो गई, लेकिन स्थितियाँ उस तरह से नहीं बन पा रही थी एक सामान्य औरत की तरह की, मतलब हर काम कर लें, औरत को तमाम तरह की दिक्कतें होती हैं, आप समझ ही रहे हैं। परिस्थिति बहुत जीर्ण अवस्था में पहुंच गई। हमको एक आदमी उठाने बैठाने वाला चाहिए और साथ ही साथ उनको भी। तो माता जी सहयोग अब बीच में आई, कहें कि भाई चलो अब मान लीजिए स्थिति खराब हो गई, तुमको झेलते आए हैं, इसको भी झेलेंगे। <clears throat> तो डेढ़ दो महीना सेवा की, थोड़ा बहुत इनकी परिस्थिति सुधार हुई। तब तक वो सुबह में खाना बनाने के लिए कुछ सामान पाटन से, जो कच्चा घर में पाटन डाला गया रहता है, उसी पर से कुछ उतारने के लिए चढ़ रही थी। बस बांस की सीढ़ी बनाई गई, गांव में रहती है, उस पर चढ़ने के लिए। उसी डंडे पर से पैर फिसल के अंदर चला गया, बस गिर गई नीचे माता जी, उनकी कुल्ली टूट गई।
माता जी।
अब जो सहारा था वो भी टूट गया और उनकी परिस्थिति ऐसी बनी कि वो खुद उठ बैठ नहीं पा रही थी, वो हड्डी टूट के बाहर निकल गई थी, नीचे वाली कुल्ली वाली। अब बहुत टेंशन में हो गए कि ऐसा लग रहा था कि अब आत्महत्या कर ले, चूँकि इनकी हालत वही थी, माता जी की हालत वही थी। अब उस समय अगर हम चाह के भी अगर चाहते कि चलिए भाई अगर ये मर जा रही हैं, माता जी मर जा रही हैं, तो फिर हम दूसरी शादी कर लें। तो सही लोगों का एक शादी हो जाती है, दूसरी शादी करने में तमाम तरह की दिक्कत होती है, मेरी शादी कैसे हुई होती। फिर झेले कहे चलिए जो भी होगा संघर्ष करना है। फिर संघर्ष करने लगे, उनका दवा होने लगा। एक आध महीना बीता, बस पिताजी एक्सीडेंट हो गए। पिताजी का एक्सीडेंट हुआ तो उनकी सीने की तीन ठो हड्डी टूट गई। माताजी हॉस्पिटलाइज, औरत हॉस्पिटलाइज, पिताजी हॉस्पिटलाइज, और तीनों लोगों में से किसी को मैं एक बेड से दूसरे बेड पे उठा के रखने की स्थिति में नहीं था। मैं खुद, मुझे एक बेड से दूसरे बेड पे ले जाने वाले की ज़रूरत थी।
उसी बीच में जो चर्चा हो रही है कि दूसरी शादी कर लिया, उनसे मुलाकात हुई। मुलाकात का मतलब एकदम जड़ से समझिए, वो हमारी मैडम की दूसरी बहन है। तो इनकी जब हालत ख़राब हुई तो उनको बुलाया गया यहाँ पे काम।
देख रेख के लिए।
जी, आई यहाँ पे देख रेख की, दो चार महीना हुआ तो भाई कोई भी आदमी घर से खाली तो उतना होता नहीं, उनके घर भी काम रहता है। तो ये दो तीन महीना रही तो फिर गाड़ी एक पटरी पे जैसे जो दैनिक जीवन की आवश्यकता है, कपड़ा कचारना, खाना देना, बेड साफ करना, ये सब करने लगी।
जीवन में सहजता जो है सबको महसूस होने लगी कि अब जो है कोई सहारा दे रहा है, चूँकि सहारे की ही आवश्यकता थी।
जी जी। जी, और इस कदर ये पूरा परिवार में वो जगह बना ली कि <clears throat> मुझे ही नहीं, कहीं पिताजी ढूंढने लगे कि वो रहती तो कम से कम समय से खाना मिला होता। तो माताजी कहने लगे कि एक तरफ हमारा पूरा छाला पड़ गया है, कम से कम दूसरे तरफ कोई कल्टी मरवाता। ये कहने लगे कि अगर थी तो खाना वाना बना रही थी। तो शादी करने का विचार नहीं था इनके घर के गार्जियन से हम कहे कि भाई यहाँ पे समस्या बहुत ज़्यादा है, अगर दो चार महीना और सहयोग मिलता तो सिस्टम बन जाता हमारा, हो सकता है कोई ना कोई आदमी सही हो जाता इसमें से। तो वो लोग नाराज़ हो गए, कहे कि नहीं। तो इनसे हम बात किए, कहे कि भाई अब इस हालत में तो आत्महत्या के अलावा किसी के माता पिता अगर बेड पे सड़ते हुए दिखाई देंगे तो वो ऐसा ही कोई लड़का होगा जो इग्नोर करेगा, सड़ जाने दीजिए, मर जाने दीजिए। <clears throat> तो अब उस समय यही समझ में नहीं आ रहा था कि क्या कर दें कि इन लोगों को आराम हो जाए। तो इनसे बात की तो कही कि ऐसा है कि वो लोग तैयार नहीं हो रहे हैं, तो अगर हमको इन लोगों के खिलाफ में भी जाके अगर आपका मदद करना पड़ा तो हम मदद करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है हमको, प्रायश्चित नहीं है। तो हमको लगा कि भाई हो सकता है, हो सकता है दिक्कत हो, ये इस तरह से लगाव की वजह से कर रहे हैं, चूँकि हमारे परिवार में सभी लोगों से फैमिलियर हो गए हैं।
फिर ससुराल पक्ष में आप जाते हैं और इनकी स्वेच्छा से इनको अपने घर पे ले आते हैं।
जी जी, यहाँ पे आ जाती हैं तो उनके घर वाले तुरंत पीछे से आ गए, आ गए और लेके जाने के लिए कहने लगे। तो ये मना करते, कहें कि नहीं हम नहीं जाएंगे। तो वो लोग कहे कि अगर नहीं जाओगे तो आएंगे ही नहीं हम तुम्हारे घर। तो ये कहें कि इस परिस्थिति में हम छोड़ के इनको नहीं जाएंगे, ठीक हो जाएंगे तो चले जाएंगे। तो वो लोग अब पाँच छः साल हुआ आए ही नहीं, तब से छाया बन के रहती हैं, मदद करती हैं, साथ में है। शादी मान लीजिए साल भर इंतजार किए कि आ जाएंगे लोग तो एक सिस्टम बनेगा, सिस्टम के हिसाब से जो कहेंगे लोग उस हिसाब से काम होगा। तो हम फिर इनसे साल भर इंतजार करने के बाद अब समाज में रहना है, समाज से जुड़ के रहना है, तो साल भर के बाद फिर व्यवस्था बनाए और इनसे शादी किए। तब से दोनों लोग परछाई बन के रहती हैं और मान लीजिए एक ज़िंदगी फिर नए सिरे से शुरुआत हुई। अब आज के डेट में माता जी भी चल फिर लेती
अभी अभी की परिस्थितियाँ क्या है, सामान्य परिस्थितियाँ हैं या फिर अब भी कुछ असामान्य परिस्थितियाँ हैं परिवार में?
नहीं, अब तो मान लीजिए सामान्य चल रहा है। एक <clears throat> आदमी को दैनिक जीवन की आवश्यकताएं तो हमेशा रहती हैं, लेकिन जिस तरह की समस्या एक बाई एक हमारे सर पे आई थी उस तरह की नहीं समस्या है। दैनिक समस्याओं का हल तो इंसान के द्वारा ही होता है, तो वो समस्या है।
अच्छा, शैक्षणिक योग्यता क्या आपकी हो सकती है और पेशा रोजगार दोनों जानना चाहेंगे।
हमारी शैक्षणिक योग्यता बीए है, मैं बीए तक पढ़ा हूँ। और रोज़गार का मतलब कि इसके पहले मैं कोचिंग पढ़ा था, पढ़ा रहा था लॉकडाउन के पहले।
अब लॉकडाउन हुआ तो कोचिंग बिखर गई, बच्चे इधर उधर पढ़ने लगे, कोचिंग टूट गई, तब से मैं बेरोज़गार था और इस समय तक बेरोज़गार ही था। तो ये जो छोटी वाली मैडम है, इनके दिमाग में बात आई कि भाई अगर आपको कहीं भेजा जाए कि आप जाइए कमाने तो उस लायक है नहीं, गांव में किसी के यहाँ नौकरी करने जाएंगे तो कोई नौकरी देगा नहीं। तो ये काम करिए, सोशल मीडिया एक प्लेटफार्म है ऐसा जिस पे अगर काम करेंगे, पब्लिक अगर पहचान गई, मदद के विचार से हम लोगों से जुड़ी, तो हो सकता है खर्च चलने लगे। तो उन्हीं के नाम से एक चैनल बनाए, nishayadavofficial139, सर्च मारने के निशा या निशा यादव या निशा यादव ऑफिशियल कुछ भी लिखेंगे, लास्ट में 139 लिख के सर्च मारेंगे तो इन्हीं का चैनल खुल के आता है। उसी पर अब हम एक तरफा दिमाग लगाएं, अगर पब्लिक का सपोर्ट रहा तो नमक रोटी मिलेगी, और नहीं लोग बहिष्कृत करने लगेंगे तो भाई ज़िंदगी है, जिस तरह से झेलना होगा झेलेंगे। जी।
चलिए दोस्तों, ये है रामविलास यादव जी। इनके जीवन से संबंधित कि इनका मतलब ये विकलांग कैसे हुए, जन्म से विकलांग नहीं है, जीवन में अनेकों अनेक असामान्य परिस्थितियां आई, इनके जीवन से आप लोगों को परिचित कराएं। विकलांग होने के बावजूद जब इनकी पहली शादी होती है, पहली शादी होती है, तीन महीने बीतते हैं, इनकी पत्नी जो है मायके में जाती हैं, चोटिल हो जाती हैं। उसके बाद इनकी माताजी को भी परेशानियां होती हैं, वो भी विकलांग की ही अवस्था में आ जाती हैं, पिताजी भी विकलांग की ही अवस्था में आ जाते हैं, साथ ही साथ ये भी विकलांग ही हैं, तो परिवार की जिम्मेदारी उठाएगा कौन। ससुराल पक्ष से कुछ मदद मिलती है, इनकी साली आती हैं इनके यहाँ कार्यभार संभालने के लिए, और लोगों का साली में दिल आ जाता है और साली का इस परिवार में दिल लग जाता है और वो यहीं पे रह जाती हैं। इनकी दूस-, ये इसी यही कारण है, यही कारण है दूसरी शादी करने का। अब बाकी अफवाहें तमाम तरीके से फैलाई जाती हैं। तो रामविलास यादव जी के जीवनी से आप लोगों को परिचित कराएं। वीडियो को, वीडियो आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कोशिश आप लोग करिएगा कि इनका एक चैनल है यूट्यूब चैनल nishayadavofficial139, उस पर विजिट करिए और इन लोगों को प्यार दीजिए। अनेकों अनेक लोगों को आप लोग ऊपर उठाए हैं, तो कहीं ना कहीं आवश्यकता है कि इनको भी आप लोग जो है ऊपर ले आएँ। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।